चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह, ज़बरदस्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान और आप देख रहे हैं imran umar YouTube channel. तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, प्यारे फैमिली मेंबर्स, आज मैं आपसे टमाटर की खट्टी मीठी रसीली और चटपटी सी चटनी बनाने की रेसिपी शेयर करूंगा। बड़ी मजे की ये चटनी बनती है, आप एक दफा इसको घर में जरूर ट्राई करिएगा। अक्सर ऐसा होता है कि रोटी के साथ, नाश्ते में पराठे के साथ सालन खाने को दिल नहीं करता, तो जनाब एक दफा मेरी इस रेसिपी को घर में जरूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आने वाली है। बड़ी मजे की खट्टी मीठी और चटपटी बनती है। तो चलें जनाब, फटाफट से चलते हैं किचन में और बनाते हैं एकदम लाजवाब मजेदार खट्टी मीठी रसीली चटपटी सी टमाटर की ये चटनी।
चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टमाटर की ये मज़ेदार चटनी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिए हैं 4 अदद टमाटर। लेकिन एक बात ज़हन में रहे कि टमाटर आपने बिल्कुल फ्रेश पके हुए लेने हैं, इससे टमाटर की चटनी बहुत ज़्यादा मज़ेदार और रसीली बनेगी। अब आपने एक टमाटर के ऐसे दो दो पीसेस कर लेने हैं। 4 टमाटर आपने ऐसे 8 टुकड़ों में तकसीम कर लेने हैं। चलें जी, चटनी बनाना स्टार्ट करते हैं। अपने खूबसूरत से पैन में लेंगे तकरीबन आधा खाने का चम्मच कुकिंग ऑयल या घी, जो भी आप किचन में इस्तेमाल करते हैं। अब आपने घी या कुकिंग ऑयल को अच्छे से पैन में ऐसे फैला लेना है। अब टमाटर उठाने हैं और एक एक टमाटर करके खूबसूरती के साथ, प्यार के साथ, नफासत के साथ आपने ऐसे फ्राइंग पैन में सेट कर देने हैं। आप ये चटनी एक दफ़ा घर में ज़रूर बनाइएगा, इंशाअल्लाह ताला ये सबको इतनी पसंद आएगी कि रोज़ाना इसे खाने की फरमाइश करेंगे। अब आपने क्या करना है, टमाटर आपने सारे इसमें सेट कर दिए। टमाटरों को अब आपने अच्छा खासा इस थोड़े से कुकिंग ऑयल के अंदर फ्राई करना है और साथ ही जनाब इसमें डालेंगे 6 से 7 जवे लहसुन के। लहसुन के बहुत सारे फ़ायदे हैं, ये आपने लाजमी इस्तेमाल करना है। और साथ इसमें डालेंगे सब्ज़ मिर्च, 3 से 4 सब्ज़ मिर्च डालेंगे। सब्ज़ मिर्च को आपने धो के ऐसे मोटा मोटा सा काट लेना है। अब जनाब आपने इसके ऊपर ऐसे कवर लगा देना है। ढक्कन लगा के टमाटरों को हम पकाएंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए।
चलें जी, अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह ज़बरदस्त। 10 मिनट हो गए हैं टमाटर को पकते हुए। आप चेक कर सकते हैं कि छिलके काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे सॉफ्ट हो चुके हैं, अच्छी तरह से ये उतर जाएंगे। अब आपने क्या करना है कि टमाटर के छिलके सारे आपने इस तरह आसानी के साथ इनके ऊपर से रिमूव कर देने हैं। बिल्कुल आसानी के साथ हो जाएंगे, ये बिल्कुल ही गल चुके हैं। हाथ से भी कर सकते हैं, चम्मच की मदद से भी कर सकते हैं। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह टमाटर के सारे छिलके रिमूव करके टमाटर, लहसुन और सब्ज़ मिर्च को अपने प्यारे से बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसमें दो चीज़ें शामिल करेंगे। पहली चीज़ में जाएगी नमक, लेकिन नमक आपने काला नमक इस्तेमाल करना है, वाइट नमक का इस रेसिपी में हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगली चीज़ जनाब इसमें जाएगी 1 टीस्पून भर के ज़ीरा पाउडर, जिसको आपने रोस्ट कर लेना है। ज़ीरा इस्तेमाल करने से क्या होता है कि ये आपकी चर्बी को कम करता है और आपके जिस्म को सुडौल और खूबसूरत कर देता है। अब आपने क्या करना है, इन तमाम चीज़ों को मैशर की मदद से, चम्मच की मदद से, ग्राइंडर की मदद से अच्छी तरह से ऐसे आपने इनको ग्राइंड कर लेना है, लेकिन ज़्यादा आपने इनका पेस्ट नहीं बनाना। आपको टमाटर, लहसुन थोड़ा सा यहाँ पे जला हुआ नज़र आ रहा होगा तो आपने टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी, ऐसे ही इस्तेमाल करेंगे। ये थोड़ी सी लिक्विड होगी, आप हर खाने के बाद 1 चम्मच या खाने के साथ 1 चम्मच खाएं। इंशाअल्लाह ताला 1 महीने में आपको अपने जिस्म के अंदर वाज़ेह फ़र्क महसूस होगा। इससे ज़्यादा हमने इसको पेस्ट नहीं बनाना। अब इसमें जनाब शामिल करेंगे यहाँ पे प्याज, बिल्कुल बारीक फाइन कटा हुआ, और साथ में थोड़ा सा सब्ज़ धनिया। सब्ज़ धनिया ऑप्शनल है खूबसूरती के लिए, लेकिन आपने इस्तेमाल लाजमी करना है। अगर आपको मेरी वीडियो, मेरी मेहनत ज़रा सी पसंद आ रही है तो बराए मेहरबानी अपने भाई के चैनल imran umar को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। जिन मेरे प्यारे बहन भाइयों ने अपने भाई के चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उनका जनाब दिल से thank you so much. एक लेमन का जूस इस्तेमाल करेंगे, अच्छे से अब इसको मिक्स कर लेंगे। इसको आपने तड़का नहीं लगाना। अब आपको एक हफ्ते के लिए फ्रीज करके भी रख सकते हैं, किसी एयर टाइट बॉक्स में रखें या पॉली बैग में रख के आप इसको फ्रिज में रख दें, लेकिन फ्रीजर में जनाब आपने इसको नहीं रखना। ले जनाब अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त हमारी tamatar ki chutney देखें कितनी यमी और जूसी तैयार हुई है। चलें जी माशाल्लाह चेक करें। हमेशा की तरह जनाब आपसे मिलते हैं फाइनल लुक में। लें जनाब अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह चेक करें tamatar ki chutney कितनी यमी जूसी और चटपटी तैयार हुई है।
आप मेरी इस रेसिपी को इस तरीके से घर में एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाअल्लाह ताला ये आपको बहुत पसंद आने वाली है। रेसिपी अच्छी लगे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कर दें। कल फिर मिलेंगे नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक imran umar को दीजिएगा इजाज़त। ढेर सारा प्यार, दुआओं में रखिएगा याद। खुदा हाफिज़।